Hello guys, welcome back to my channel. Friends, इस वीडियो में हम टर्टल एंड द रैबिट की स्टोरी जो थी उसको हम देखेंगे, यानी कछुआ और खरगोश की कहानी इंग्लिश से हिंदी ट्रांसलेट करेंगे। चलिए कहानी को स्टार्ट करते हैं। वंस अपान अ टाइम, एक समय की बात है, इन अ डेंस फॉरेस्ट, एक घने जंगल में, देयर लिव्ड अ हेयर, एक खरगोश रहता था, who was very proud of his speed, जो अपनी रफ्तार पर बहुत घमंड करता था। He would boast, वो डींगे मारता, to all the other animals, तमाम जानवरों से, about how fast he could run, कि वो कितनी तेज़ दौड़ सकता है। The hare often mocked, खरगोश अक्सर मजाक उड़ाया करता था, the tortoise for being so slow, कछुए का कि वो कितना स्लो है। वन डे, एक दिन, the tortoise, कछुआ, टायर्ड, थक गए, ऑफ the hairs arrogance, खरगोश के तकब्बुर से, उसके गुरूर से वो थक गया। चैलेंज हिम, उसको चैलेंज दे दिया, टू रेस, दौड़ का, यानी कछुए ने उसको चैलेंज दे दिया दौड़ने के लिए। ठीक है, बहुत सी कहानी में खरगोश कछुए को देता है challenge. The hare laughed at the idea, जो खरगोश था उसके आइडिया पर हंसा, बट एग्रीड, लेकिन सहमत हो गया, राज़ी हो गया, thinking it would be an easy win, सोचा कि ये बहुत आसान जीत होगी। द रेस बिगेन, रेस जो दौड़ थी शुरू हो गई, एंड एज एक्सपेक्टेड, जैसे उम्मीद की जा रही थी, the hair darted ऑफ, खरगोश तेज़ी से दौड़ता हुआ गया, क्विकली, तेज़ी से, leaving the tortoise far behind, behind माने पीछे, यानी उस टर्टल्स को बहुत पीछे छोड़ते हुए बहुत आगे तेज़ी से दौड़ता हुआ चला गया। Confident in his victory, victory means जीत, यानी जीत के कॉन्फिडेंट में, एतमाद में, यानी जीत के विश्वास में, the hare decided to take a nap, hare यानी खरगोश ने डिसाइड फैसला किया तो टेक अ नैप, कि वो एक नैप लेगा यानी झपकी लेगा, थोड़ा आराम करेगा, अंडर अ ट्री, एक पेड़ के नीचे, मिडवे, आधे रास्ते में, थ्रू द रेस, दौड़ने के दौरान। The tortoise is so slow, कछुआ बहुत स्लो दौड़ रहा है। I have plenty of time, मेरे पास काफ़ी वक्त है, टू रेस्ट, आराम करने के लिए, ही थॉट, उसने सोचा। मीनवाइल, उसी दौरान, the tortoise continued, जो कछुआ था मुसलसल लगातार, टू प्लॉड अलोंग, उसी रास्ते पर धीरे धीरे कदमों से चलता आ रहा था। स्लो बट स्टीडी, धीरे चल रहा था लेकिन स्टीडी यानी कंटिन्यूस, लगातार वो चल रहा था, विदाउट स्टॉपिंग, बिना रुके हुए। खरगोश वहाँ पेड़ के नीचे आराम कर रहा है कि अभी कछुआ पीछे से आएगा तो फिर मैं दौड़ूंगा, लेकिन उसे नहीं पता था कि वो सो जाएगा और कछुआ आगे निकल जाएगा, और वो वहाँ पर जो हेयर खरगोश था वहाँ सो गया। अब आगे देखिए क्या होता है। वाइल the hare slept, जब वो खरगोश सो रहा था, द टर्टल्स केप्ट मूविंग, कछुआ लगातार चल रहा था। इवेंचुअली, आखिरकार, पासिंग the hare, खरगोश को क्रॉस कर गया, पार कर गया। The hare slept longer, खरगोश ज़्यादा देर तक सोता रहा then he intended अपने इरादे से कहीं ज़्यादा, इंटेंड माने इरादा। And when he finally woke up, जो वो आखिरकार वोक अप यानी जागा, ही सा उसने देखा the tortoise कछुए को near the finish line, finish line के करीब जहाँ उन्होंने लाइन खींची थी जीत हार के लिए, वहाँ पर उसको देखा। पैनिक्ड घबराते हुए the hare dashed off, खरगोश तेज़ी से दौड़ता हुआ गया, as fast as he could, जितनी तेज़ी से वो दौड़ सकता था। But it was too late, लेकिन काफ़ी देर हो चुकी थी। The tortoise cross the finish line, और जो कछुआ था क्रॉस लाइन, उस लाइन को फिनिश लाइन जो उन्होंने बनाई थी उसको क्रॉस कर लिया। जस्ट एज जैसे ही the hare reached is, खरगोश वहाँ पहुँचा। यानी जब खरगोश वहाँ पहुँचा तो उसी वक्त जो टर्टस था कछुआ उसको उस लाइन को क्रॉस कर लिया, यानी फिनिश लाइन को। The animals in the forest, जंगल के तमाम जानवर, चीयर्ड उन्होंने जय जयकार की, खुशी मनाई, फॉर the tortoise कछुए के लिए। And the hare felt embarrassed, और जो खरगोश था उसको महसूस हुआ एम्बेरेस्ड यानी शर्मिंदगी, एंड डिफीटेड और हारा हुआ उसने महसूस किया और उसको शर्मिंदगी महसूस हुई। The tortoise turn to the hare and said, the tortoise turned कछुआ मुड़ा यानी गया, टू the hare खरगोश के पास, एंड सेड और उसने एक नसीहत की, स्लो धीरे धीरे एंड स्टीडी लगातार, विंस the race यानी कोई भी काम आप धीरे करें लेकिन उसको लगातार करेंगे तो तभी आपके हाथ सफलता लगती है। Thank you so much for watching my video.